नमस्कार, मैं जितेंद्र गुप्ता, आप देख रहे हैं StarCity News. मैं इस वक्त मौजूद हूँ विकासपुरी विधानसभा में। हमारे साथ मंडल उपाध्यक्ष हैं, इस वक्त मौजूद हैं सौरभ कुमार जी। सौरभ कुमार जी, मेरा आपसे पहला सवाल है कि आपकी जो राजनीतिक जर्नी है, भाजपा में आपका जो जुड़ा हुआ, कैसे आपका आना हुआ था?
आप सभी को मेरी राम राम जी। जितेंद्र जी, आपने एक बहुत ही भारी वर्ड यूज़ किया है, राजनीतिक करियर।
Yes
मैं आपको ऑनेस्टली बताऊं, राजनीति मेरे को कभी इंटरेस्ट नहीं आया। राजनीति के अंदर मैं कभी भी इंटरेस्टेड नहीं रहा। मेरा हमेशा एक शुरू से जो मेरा, मैं जिसकी तरफ प्रभावित रहा हूँ, वो वो एक पार्टी का विचारधारा होती है, लोगों की विचारधारा होती है, हमारे आसपास जो लोग हैं उनकी विचारधारा होती है, जो जिनके साथ मैं, जैसे कि हमारे बड़े भाई सुनील जिंदल जी हो गए, राइट, हमारे हमारे देश के प्रधानमंत्री हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हो गए, अमित शाह जी हो गए।
yes sir. Yes sir. हाँ जी। Narendra Modi.
मेरी विचारधारा इन लोगों से मिलती है, मेरी विचारधारा पार्टी से मिलती है, मेरी विचारधारा संघ से मिलती है।
Okay. Yes sir.
But राजनीतिक जर्नी जिसे आप बोलते हैं, मैंने कभी सोचा ही नहीं कि मैं कभी राजनीति के अंदर घुसा हूँ।
Okay.
जो भी हमारे निगम पार्षद थे उस टाइम पे विवेक त्यागी जी थे, आज आज हमारे वर्तमान में हमारी भाभी सरिता जिंदल जी हैं, बड़े भाई सुनील जिंदल जी हैं जो भाजपा के लीडर हैं।
Yes sir.
इन लोगों से जब मैं इनके साथ संपर्क में आया, जब किसी ने मेरे को काम के लिए किसी ने कुछ कहा, जब मैं इनके साथ संपर्क में आता था, इन इनके साथ यूज़, इनके कॉन्टैक्ट्स यूज़ करता था, Right, तब से लोगों ने लोगों ने माना कि सौरभ सौरभ एक अच्छे काम के लिए जुड़ा है।
Okay.
लोग आते रहे, लोग जुड़ते रहे और ये कारवां ऐसे ही चलता रहा एक्चुअली में।
Yes sir. जी।
तो बाकी तो मेरे को प्रभावित करने वाले अगर आप बोलो, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि मैं राजनीति से इतना प्रभावित नहीं हूँ जितना मैं सेवा से प्रभावित हूँ। सेवा किस भाव से? मेरे पास कभी कोई सेवा आएगी कि जी मेरे बच्चे का एडमिशन करवाना है, हमें कभी फाइनेंशियल कोई, हमारे पास कोई दिक्कत है, किसी को रोज़गार से रिलेटेड कोई दिक्कत है, राइट, किसी को आ, स्कूल एडमिशन से दिक्कत है, किसी को स्कूल फीस से दिक्कत है, किसी को गंद कूड़े से दिक्कत है, किसी को किसी को एक परिवार आसपास के पार्कों से दिक्कत है, राइट, किसी को किसी भी चीज़ से, जिस किसी भी किसी चीज़ से दिक्कत है या किसी किसी चीज़ के अंदर उनको मेरी मदद चाहिए।
Yes sir. रोजगार, ओके। स्कूल से, हाँ जी। किसी भी चीज़ की है, ओके। मदद, हाँ जी।
सिर्फ सिर्फ दिक्कत की बात नहीं होती, यहाँ पे मदद की बात होती है कि जहाँ पर मैं अपनी मदद, उनको सेवा अपनी दे सकता हूँ, वहाँ पे लोग मेरे साथ जुड़ते हैं, मेरे को आके बताते हैं, जो मेरे मेरी क्षमता के हिसाब से मैं जो कर सकता हूँ मैं उनके लिए ज़रूर करता हूँ।
मदद। जी। अच्छा सौरभ जी, वैसे आप प्रोफेशनल क्या करते हैं आप?
मैं प्रोफेशनली भी अब आपको बताऊं तो मैं एक्चुअली मैं एचआर कंसल्टेंट हूँ।
Okay sir.
The Hunt ends HR consultancy मेरी कंपनी का नाम है। हम लोग we are into HR recruitments, हम रिक्रूटमेंट्स का काम करता हूँ मैं कॉर्पोरेट्स के लिए।
Yes sir.
तो I can proudly से कि मैं सिर्फ और सिर्फ अपने विचारों से नहीं, मैं प्रोफेशनली भी लोगों की हेल्प करता हूँ उनकी नौकरियाँ लगवाने में, उनको उनके एम्प्लॉयमेंट के अंदर, ताकि घर परिवार चलते रहें, आगे बढ़ते रहें।
विचार sir. Very good sir. सर इस कोरोना काल के समय आपकी कोई सेवाएं रही सर?
अगेन ये जो सेवा वाला जो पार्ट है, ये मेरे को ये लगता है कि ये ये भगवान ने ना एक लकीर होती है जो लोगों के हाथों में ना भगवान एक सेवा की लकीर देता है, राइट।
हाँ जी सर,
ये सेवा की लकीर मेरे हाथों में थोड़ी ज़्यादा लंबी है <laughs> राइट।
ओके।
और उसके चक्कर में सेवा का बहुत मौका मिला पहले दिन से लेके और जब तक लॉकडाउन नहीं खुला था। इनफैक्ट अभी भी आज की डेट में भी कभी कोई कोई भाई बंधु, क्योंकि मेरे पास तो जितने लोगों की नौकरियां गई हैं, राइट, इनके कम से कम नहीं तो कितने लोगों के मेरे पास फ़ोन आते हैं, राइट, कितने लोगों की एम्प्लॉयमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोगों ने आगे उनकी बढ़ के मदद करी, उनको कॉर्पोरेट्स के अंदर उनके सीवी शेयर किए।
ओके, हाँ जी, हाँ जी। फ़ोन है, ओके सर। Yes sir.
हम एचआर ग्रुप वालों ने एक ग्रुप बनाया जिसके अंदर हम ऐसे जो ज़रूरतमंद जो लोग हैं जिन्होंने अपनी नौकरियां खोई हैं कोरोना के अंदर, हम उनको उनको आगे उनको आगे बढ़ाए उनके कॉर्पोरेट के अंदर।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। उनको आगे बढ़ाया, ओके।
तो हमने ऐसे ऐसे भी इनिशिएटिव लिए। जो भाई बंधु हमारे विकासपुरी या आसपास, यहाँ तक कि मेरे पास नजफगढ़, गुड़गांव, बैंगलोर, मैंने ऐसी ऐसी जगहों पे लोगों से अपनी अपनी जान पहचान से जहाँ जहाँ पे मैं नहीं पहुँच सकता था, जहाँ तक मेरी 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 पहुँच नहीं थी, राइट, वहाँ वहाँ पे मैंने कनेक्ट्स निकाल निकाल के मैंने वहाँ वहाँ तक भी लोगों के लिए खाना खाना पहुँचवाया है, राशन पहुँचवाया है।
नजफगढ़, ओके। ओके। हम्म हम्म। पहुँचना चाहिए। बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया।
तो ये मेरी पूरी कोशिश रही है कि कोई बंदा, कोई हमारा कोई भी साथी, कोई भाई बहन कोई भूखा ना सोए, कोई परिवार भूखा ना सोए, कोई बच्चा भूखा ना सोए।
सर इस समय आप देख रहे हो कि तेरह हज़ार करोड़ एमसीडी घाटे में चल रही है और चुनाव नज़दीक है, एक साल बाद दो हज़ार बाईस में चुनाव है, तो आने वाले क्या परिणाम जनता इस बार देगी सर?
जितेंद्र जी, जनता बहुत समझदार हो चुकी है। अगर आप जनता के विच, अगर आप जनता से समझेंगे, अगर मैं एक एज अ लेमैन अपने आप को देखता हूँ आज, मेरे ख्याल से पार्टी खुले आम सड़कों पे आके, भाजपा सरकार सड़कों पे आके हमारे दिल्ली प्रदेश जी के नेतृत्व में, हमारे एमपी साहब के नेतृत्व में, हमारे लोकल निगम पार्षदों के नेतृत्व में हम हर रोज़ कोई ना कोई कार्यक्रम रखते हैं जिससे हम लोगों से ज़्यादा से ज़्यादा ये बात बता सकें कि ये तेरह हज़ार करोड़ जो कि केजरीवाल जी के पास हमारे बकाया बचे हैं, एमसीडी के जो बकाया राशि है, ये हमें वापस कीजिए।
हम्म। यस सर। हाँ जी। यस सर। करोड़। जी।
इसका मतलब हम लोगों को ये बताना चाहते हैं कि अगर आपके घर पे कल कोई कूड़ा उठाने नहीं आ रहा, अगर आपके घर पे, अगर आज आपका पार्क साफ नहीं हो पाएगा, अगर आज आपको एक अच्छी चिकित्सा नहीं मिल पा रही है, एक आपके स्कूल के जो एमसीडी स्कूल के जो टीचर्स हैं अगर आपके बच्चों को अच्छी एजुकेशन नहीं दे पाएंगी, शिक्षा नहीं दे पा रही है, राइट, आप हमें दोषी ना ठहराएं।
पूरा, हाँ जी। नहीं मिल पाएगी, हाँ जी। टीचर्स। हम्म।
अगर अगर किसी का पेट खाली होता है तो वो अपनी सेवा नहीं दे सकता।
यस सर।
आज मेरा पेट खाली होगा तो मैं कल किसी का पेट नहीं भर पाऊंगा, ठीक है।
यस सर। बिल्कुल सर।
तो ये तेरह हज़ार करोड़ रुपया ये एमसीडी का एमसीडी का पैसा जो सेंट्रल के हिसाब से जो राउट होके आता है, जो दिल्ली सरकार, जो दिल्ली सरकार के पास आता है और दिल्ली सरकार आगे एमसीडी को जारी करती है, वो नहीं कर रही है।
दिल्ली सरकार के पास। एमसीडी को हाँ जी।
और उससे लोगों के घरों में खाना, जो जो हमारे सफाई कर्मचारी हैं, जो स्कूल के मिड डे मील्स जो मिलती हैं, राइट, जो हमारे हॉर्टिकल्चर के हैं, जो हमारे डॉक्टर्स हैं, जो हमारे टीचर्स हैं, इन सबको सैलरीज नहीं मिल पा रही।
बिल्कुल सर। डॉक्टर्स। सैलरी नहीं मिल पा रही, बिल्कुल।
हम कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि एमसीडी के अंदर जो लोग आपके लिए बैठ के जो एमसीडी की सेवा करते हैं, एमसीडी के लोग, वो कैसे लोगों की सेवा करेंगे, कैसे जनसंपर्क करेंगे?
जी सर। तो सर इतने लोग घेरे में आ रहे हैं, क्या ये लगता नहीं राजनीतिक शोषण हो रहा है इसका? क्योंकि चुनाव नज़दीक है बाईस में।
बिल्कुल राजनीतिक शोषण है सर, राजनीतिक शोषण है। राजनीति ही इसके पीछे एक परिणाम है जिसकी वजह से सब कुछ हो रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल सर।
राजनीति के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं आपसे बात करूं, अगर केजरीवाल जी सिर्फ और सिर्फ ये दिखाना चाहते हैं कि निगम पार्षद, आज तीनों निगम पार्षद हमारे हैं, तीनों तीनों निगम के अंदर हमारी सरकार है।
तीनों mayor
आप नॉर्थ एनडीएमसी की बात कीजिए, ईडीएमसी की बात कीजिए, और मैं जिस जगह पे हम बैठे हुए हैं एसडीएमसी की बात कीजिए, Right, तीनों निगमों में हमारी सरकार है, तीनों निगम के हिसाब से मेयर्स हमारे पास हैं, राइट।
EDMC yes sir. Mayor बिल्कुल राइट सर।
अगर वो एक, अगर एक साल के बाद इलेक्शन है और आज आप, आज आप उनको इतना मजबूर कर रहे हो कि लोग आके काम नहीं करेंगे और लोग आपकी, आपकी थू थू करें कि आपके, आप, आप एमसीडी के लोग काम नहीं कर रहे हैं, और उनका सिर्फ मुद्दा ही यही है, लोगों को ये दिखाना कि एमसीडी काम नहीं कर रही है, आपके निगम पार्षद सब फेल हो चुके हैं, आप नई सरकार को चुनिए, जो कि बिल्कुल गलत है और ये बहुत ही छोटी सोच है।
हाँ जी। तू तू जी सर। मुद्दा ये है। नहीं कर पा रही है। यस सर।
आज तक बहुत बड़ी से बड़ी सरकारें आई हैं, कांग्रेस के टाइम पे शीला दीक्षित जी की सरकार रही है, राइट, जिसके अंदर भी निगम पार्षद हमारे हुआ करते थे।
बिल्कुल सर। शीला दीक्षित हाँ जी। बीजेपी की बिल्कुल।
हमारे आज तक कभी जिंदगी में किसी ने इतनी निचले स्तर की राजनीति नहीं करी है कि जिसके अंदर उनको, हम लोगों को ऐसा बताना पड़े लोगों को सड़क सड़क पे जाके कि हमारा पैसा नहीं मिल रहा, एमसीडी का पैसा नहीं मिल रहा और इसलिए हम लोग काम नहीं कर पा रहे।
नहीं मिल रहा। यस सर। सर लास्ट में और कोई संदेश देना चाहते हैं आप? दो हज़ार इक्कीस काफ़ी मतलब नया साल है, दो हज़ार बीस जो काफ़ी संकटों के साथ बीता गया है, तो आप क्या संदेश देना चाहते हैं इस नव वर्ष को लेकर?
मैं सभी भाई बहनों को, देशवासियों को सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज़ बोलूँगा, 2020 हम सबके लिए बहुत संकटमय रहा, सबके लिए बहुत से रोजगार लोगों के गए, बहुत सी कंपनीज बंद हुई, बहुत सी फैक्ट्रियां बंद हुई, बहुत से लोगों के रोजगार चले गए, बहुत से आ, लोग आ, बच्चों को एडमिशन नहीं करवा पा रहे हैं, वो फीस नहीं भर पाए तो उनके बच्चे आज आ, शिक्षा से विकसित हैं।
बिल्कुल सर।
जो कुछ भी हुआ, हमारी सरकार ने, हमारे देश के प्रधानमंत्री जी ने या और भी अन्य देशों के प्रधानमंत्रियों ने, वैज्ञानिकों ने, साइंटिस्ट ने कोई कसर नहीं छोड़ी हम लोगों को बचाने के लिए।
यस सर।
लॉकडाउन भी हुआ, लॉकडाउन भी हुआ, हमने लॉकडाउन के अंदर अपने आप को संभाला भी, हम लोगों ने अपनी चिकित्सा अपने उसको मजबूत किया।
लॉकडाउन हाँ जी।
और उसके बाद जब आज आज हम एक ऐसे मोड़ पे पहुंचे हुए हैं जहां पर वैक्सीनेशन आपको किसी भी समय हमारे देश के अंदर एक बहुत बड़ी महा ड्राइव चलेगी, राइट। आप थोड़ा सा और हौसला बना के रखिए, कभी भी हिम्मत मत हारिए। अगर आप क्षमता रखते हैं किसी की सेवा करने के लिए तो आप ज़रूर आगे बढ़ के किसी भी मुद्दे के ऊपर अगर आप अगर आप सेवा कर सकते हैं तो आप ज़रूर कीजिए सेवा, राष्ट्रीय सेवा परोपरी, और अपना देश, अपना संगठन मजबूत रखिए, अपने आप को जातियों में मत बांटिए। और देश को अगर कोई आपसे कोई पूछे तो आप हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई या पहले नहीं हैं, आप सबसे पहले भारतीय हैं और अपने आप को शुरू से भारतीय बन के दिखाइए। बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद आपका। तो ये हमारी सीधी बात सौरभ कुमार जी से स्टार सिटी के साथ मैं जितेंद्र गुप्ता।